महाराष्ट्र के नासिक से शॉर्टकट से पैसा कमाने की एक ऐसी कहानी सामने आई है जिसने पुलिस का ही दिमाग चकरा दिया है और पुलिस खुद सोच रही है कि हम किसी फिल्म में काम कर रहे हैं या कहानी रियल है, क्योंकि ऐसा अक्सर फिल्मों में ही होता देखा है, लेकिन अब रियल लाइफ में ऐसा हुआ है। इस कहानी की शुरुआत होती है पिछले साल से, जब 2 सितंबर के दिन इंदिरा नगर जॉगर्स ट्रैक पर पुलिस को एक आदमी की लाश मिलती है। जिस तरह से जॉगिंग ट्रैक पर यह लाश पड़ी थी, पुलिस ने ऐसा माना कि किसी अनजान शख्स ने अपनी गाड़ी से इस आदमी को टक्कर मारी और वो टक्कर इतनी तेज थी कि इस आदमी की वहीं पर डेथ हो गई। ये जो बॉडी थी ये 46 साल के अशोक भालेराव की थी। पुलिस ने अनजान शख्स के खिलाफ एफआईआर दर्ज की, लेकिन कोई भी अपडेट इस केस में नहीं आई, जिसके बाद पुलिस ने इस केस को बंद कर दिया, ये मानकर कि अशोक भालेराव का एक्सीडेंट ही हुआ था और किसी अनजान व्यक्ति ने टक्कर मार दी। वो अनजान व्यक्ति कौन था, मिला नहीं। ये केस पिछले साल ही पुलिस बंद कर चुकी थी, लेकिन कुछ ही दिनों पहले अशोक भालेराव का भाई दीपक पुलिस स्टेशन पहुंचता है और वो पुलिस को कहता है कि सर, लास्ट ईयर जिस केस को आपने एक्सीडेंट बताया था उस केस को वापस री इन्वेस्टिगेट कीजिए, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि वो केस एक्सीडेंट का नहीं बल्कि मर्डर का है। अशोक भालेराव के भाई दीपक की शिकायत पर पुलिस ने गुपचुप तरीके से जांच शुरू की। पुलिस ने जांच में ये भी पाया कि अशोक भालेराव की डेथ के बाद एक लेडी आई थी जिसने अपने आप को अशोक भालेराव की वाइफ बताया था और इन्वेस्टिगेशन के सारे डिटेल्स मांग रही थी, क्योंकि उसे अशोक भालेराव के नाम का बीमा क्लेम करना था। तो पुलिस ने वो सारी डिटेल्स दे दी, क्योंकि पति मर गया है, ऑब्वियसली बीमा तो पत्नी क्लेम करेगी ही, जिसके बाद पुलिस के लिए भी ये बात आई गई हो गई थी। लेकिन हाल ही में जब दीपक ने अपने भाई के मर्डर की आशंका जताई तो फिर पुलिस ने दीपक को बताया कि अशोक भालेराव की वाइफ आई थी और वो हमसे ये डिटेल्स निकलवा कर लेकर गई। तब दीपक ने बताया कि अशोक भालेराव की तो कोई वाइफ ही नहीं थी, वो लेडी कौन थी जो पैसा लेकर गई। पुलिस ने उसके बाद उस लेडी की डिटेल निकाली। उस लेडी की डिटेल्स निकलवा कर पुलिस ने उसके बैंक के खाते चेक किए और उसके बैंक से हुए ट्रांजैक्शंस चेक किए, तो पुलिस को उस लेडी के बैंक में भारी भरकम अकाउंट मिला और उस अकाउंट से कई दूसरे अकाउंट में भारी रकम भेजी गई थी। इस लेडी के साथ इसका एक और साथी था जिसका नाम था मंगेश सावरकर। मंगेश सावरकर भी अशोक भालेराव का बेस्ट फ्रेंड था। ऐसे में पुलिस का शक अब इन दोनों पर गया, जिसके बाद पुलिस ने इन दोनों को ही अरेस्ट किया और इन दोनों ने पुलिस को जो कहानी बताई वो बेहद चौंका देने वाली थी। अशोक भालेराव का वाकई में एक्सीडेंट नहीं हुआ था, मर्डर हुआ था और अशोक भालेराव ने खुद ने अपनी डेथ प्लान की थी, लेकिन फेक डेथ प्लान की थी। उसे नहीं पता था कि उसके साथी उसे धोखा दे देंगे। इस प्लानिंग की शुरुआत होती है 2018 में, जब अशोक भालेराव अपने दोस्त मंगेश के साथ crime patrol देख रहा था। इसके वन ऑफ द एपिसोड से उन्हें शॉर्टकट से पैसा कमाने का आइडिया मिला।
दोनों दोस्तों ने डिसाइड किया कि हम अशोक भालेराव का बीमा करवाएंगे और फिर कुछ समय बाद अशोक भालेराव की कदकाठी वाला ही आदमी ढूंढेंगे, उसका मर्डर करेंगे, उसको ये बताएंगे कि ये अशोक भालेराव की बॉडी है और तब तक अशोक भालेराव छिपा रहेगा। बीमा कंपनी से जैसे ही पैसा मिल जाएगा वैसे ही अशोक भालेराव वापस आ जाएगा और पैसा बांटकर एक अच्छी जिंदगी जिएंगे। और दोनों दोस्तों ने मिलकर यही किया। 2018 में दोनों ने मिलकर अशोक भालेराव का बीमा करवाया। ये बीमा 4 करोड़ का करवाया गया। क्योंकि बीमे की पहली किश्त जो थी वो बड़ी थी, इसीलिए कुछ और लोगों को भी इसमें इन्वॉल्व किया गया। अशोक और मंगेश ने 4 और लोगों को अपने साथ जोड़ा, जिसमें एक महिला भी थी। इन सब ने मिलकर प्रीमियम भरा और उसके बाद ये सभी लोग अशोक की कद काठी का आदमी ढूंढने लगे, क्योंकि उसका मर्डर करके पैसा जो क्लेम करना था। एक महीना गुजरा, 2 महीने गुजरे, अशोक की कद काठी का आदमी ढूंढते ढूंढते 1.5 साल निकल गया, लेकिन वैसा आदमी नहीं मिला। जिसके बाद इन लोगों को अपना प्लान फेल होता दिख रहा था। और यही वो टाइम था जब अशोक को साइड हटाकर बाकी दोस्तों ने ये तय किया कि अशोक की कद काठी वाला आदमी तो मिल नहीं रहा है, क्यों ना अशोक का ही मर्डर कर दिया जाए और असल में उसके बीमा के पैसे हम बाकी के लोग बांट लेंगे। यही कुछ इन दोस्तों ने किया। अशोक को इस प्लान के बारे में नहीं बताया और पीछे से अशोक को मारने की प्लानिंग करने लगे। इसी बीच ये लोग रोज सुबह जॉगिंग पर जाया करते थे। अशोक को कहा था कि तू भी साथ चला कर, ताकि तेरी कदकाठी का आदमी है तो तू सामने रहेगा, इजी रहेगा देखने में कि तेरी कदकाठी का आदमी कौन सा है। तो अशोक भी उनके साथ जाने लगा, क्योंकि उसे लग रहा था कि वो प्लान का हिस्सा है। उसे नहीं पता था कि ये दोस्त उसी का गेम बजाएंगे। और इसी तरह हुआ 2 सितंबर के दिन भी। लास्ट ईयर 2 सितंबर को अशोक अपने दोस्तों के साथ जॉगिंग पर गया। इन दोस्तों ने अशोक का मर्डर कर दिया। मर्डर करने के बाद अशोक की बॉडी को जॉगिंग ट्रैक पर फेंक दिया, जहां से पुलिस ने उसकी बॉडी को लेकर एक्सीडेंटल केस रजिस्टर किया। अशोक की डेथ के बाद इस गैंग की एक लेडी जो इनकी साथी थी, जो पैसे की हकदार थी, जिसका इस पैसे में हिस्सा था, वो अशोक की वाइफ बनकर पुलिस स्टेशन जाती है और अशोक की डेथ की डिटेल्स मांगती है। उन डिटेल्स को लेकर वो इंश्योरेंस कंपनी में क्लेम करती है और 4 करोड़ रुपया इन सभी को जो मिलता है, ये सभी लोग आपस में बांट लेते हैं और अय्याशी की ज़िंदगी जी रहे होते हैं। लेकिन अब इन सभी को अरेस्ट कर लिया गया है और पुलिस अभी भी इन्वेस्टिगेट कर रही है। तो जिस डेथ को पुलिस एक्सीडेंट मानकर चल रही थी, जो अशोक अपनी ही डेथ प्लान कर रहा था, वो अशोक खुद ही उस साजिश का शिकार हो गया।